मुखेमंत्री हिमन सोरेन का रास्ता जमशेदपुर के पारा मेडिकल छात्रों ने रोका जहां पारा छात्रों ने अपनी कई पुरानी मांगों को सुनाया और इग्यापन भी सौपा मुखेमंत्री हिमन सोरेन, MGM Medical 9 निर्मित अस्पताल का उधगाटन और OPD का शुबारम कर आमसभा के लिए निकले ही थे कि वहीं पर पहले से खड़े पारा मेडिकल के छात्रों ने फस्टल और छात्रवाज जैसी कई सुधा के साथ छात्राओं की सुरक्षा की डिमांड रख क्योंकि हम लोग यहां पे रहते और गल्स भी बहार रहते हैं तो उन्हें कोई सेप्टी नहीं दे जाता है अब खॉलेज के अपने रहते हैं, अब घुलेज कि करते हैं, तो ही हम चाहते हैं कि अपना फॉस्टल देना जरूरी चाहिए, कि यह जवाब नहीं देखते हैं तो अभी तक मतलब 10 सल से मतलब यह देखते ही कोई भी सरकार क्या कम करेंगा अब टाइम भी नहीं है जाद एलेक्शन पर सरकार अब जल्दी एक्शन लेती तो अच्छी बात है अब नहीं लेती तो हम लोग इसके लिए लड़ाई लड़ते चात्र ने कहा कि हम लोग 10 साल से लड़ाई लड़ रहे हैं। स्वास्य मंत्री को दो बार ग्यापन सौप गया लेकिन कुछ नहीं हुआ। इसलिए आज मजबूरन मुख्य मंत्री को रोप कर उनको ग्यापन सौप्टा पड़ा। चात्र मेडिकल के चात्र हैं और हम लोग का यहां पे चात्राबास होस्टेल की सुविधा नहीं है ना ही हम लोग का कॉलेज है। उसी के संदर में हम लोग आये थे यहां तक कि छात्राबास के लिए पास भी हो गिया है 5 कोड़ रुपिया तक भी आ गिया है लेकिन अभी तक यह पता नहीं चला कि वह 5 कोड़ रुपिया और वह जमीन कहां किया है बता दें की काफिला रोके जाने के बाद मुख्यमंत्री हिमन सोरेन ने मेडिकल चात्राओं की हर समस्या को सुना और जल्द से जल्द उनसे निजात दिलाने का भरुसा दिया मेडिकल के चात्रों ने कहा हम लोगों के पास ना हॉस्टल है ना ही कॉलेज इसके लिए जमीन चिन्नित हो गई है पांच करोर रुपे आ गए हैं लेकिन अब तक ये नहीं पता चल पाया कि जमीन कहां गई और रुपे कहां गए जमशेटपूर से इंदरजी सिंग की रिपोर्ट